दोस्तों आजकल बहुत आसान हो गया है घर बैठे ऑनलाइन पेमेंट कर दी ऑनलाइन खाना मंगा लिया ऑनलाइन शॉपिंग कर ली बाहर जाने की ज़रूरत नहीं रिक्षा ऑटो इन सब का भाड़ा भी बचता है तो इन सब चीजों को मद्दे नजर आजकल हर चीजी ऑनल शुरू करते हैं आप उस चीज को ऑनलाइन प्लाटफॉर्म देते हैं तो हो सकता है कि कुछ सालों में आपका बिजनस जो है बहुत अच्छा ग्रो कर जाए और फिर आपको किसी शौप की जरूरत ही ना पड़े क्योंकि मैं आपको अपनी फ्रेंड की बात पताती हूं मेर आज आम दिनी है तो आप ऑनलाइन बिजनस के बारे में तो जानते ही हैं लेकिन क्लाउड किचिन के बारे में आज मैं आपको बताने वाली हूं जो कि एक ऑनलाइन बिजनस के तरह से आप ले सकते हैं यह क्लाउड किचिन क्या है आप कैसे क्लाउड किचिन बिजनस के बार और देखना चाहते हैं, बिजनस को लेकर बल आइकॉन का बटन दबाएएगा और हाँ सब्सक्राइब करना पिलकुल ना भूलेगा। पिछले कुछ सालों में ये कॉंसेप्ट पूरी दुनिया में बहुत जादा लोग प्रिये हुआ है। इसका सबसे मुख्य कारण ये है कि बड़े रेस्टरॉण खोलने में जो पैसा इन्वेस्ट होता था अब उतने नहीं होते। यहां केवल खाना बनता है और पैक होकर डिलिवर हो जाता है जिससे जादा एंप्लॉई और साफसफाई में भी कम मेहनत लगती है। ऐसे बहुत से एप हैं जो रेस्टरॉण, होटल, धाबा और भोजनाले से संपर कर पार्टनर्शिप कर रहे हैं जिससे लोगों को अलग-लग शेफ द्वारा बनाएगे खाने का स्वाद मिल रहा है वो भी घर बैठे। क्या है क्लाउट किचिन बिजनस ये एक ऐसा बिजनस है जिसमें रेस्टरॉण और दुकान के बिना ही ग्राहक तक फूर डिलेवर हो जाता है। पिशले कुछ समय में भारत में ऑनलाइन फूर डिलेवरी ने मारकेट में अच्छी पकड बना ली है और ये 15 बिलियन डॉलर का मारकेट है। इसका एक सबसे बड़ा कारण इसके सफल होने का ये है कि फूर डिलेवरी अब फास्ट हो चुकी है। सबसे पहले आपको एक आप बिल्ड करना होगा जोहां से कस्टमर आप से कॉन्टे करेगा और आप उसे सर्विस दे सकेंगे। इसमें आपके बीच एक दूसरे को जोडने का काम ये अप ही करेगा। जगा का चुनाव अवश्यक है क्योंकि फूर के मामले में ग्राहक फास्ट सर्विस की अपेक्षा रखता है तांकि वो गर्मा गरम खाने का स्वाद ले सके। इसके लिए आप शेहर के बीच में जगा ले सकते हैं या कुछ खेत्र चुन सकते हैं जहां सबसे जल्दी जिलिवरी कर पाएं। इस बिजनेस को कम पैसे में भी चालू कर सकते हैं इसके लिए पूरे सेटप पर ध्यान देना होगा। यानि फूड से रिलेटेट बटतन, एक्विपमेंट, राशन, कीचन के लिए जगा, फ्रीजर, बर्नर और अन्य में इन्वेस्ट करना होगा। जादा बजट ना होने की स्थिती में किराय पर भी उपकरन लेके अपना वर्क शुरू कर सकते हैं। वेयर चाहे कम हो या जादा, अगर सर्विस अच्छी होगी तो जादा से जादा ग्रहक जूर सकेंगे। बिजनस को बढ़ाने के लिए एक ही एप पर फोकस नहीं हो सकते, क्युछ अलग प्लाटफॉर्म भी साथ में देखने होगे। या फिर आप खुद ही अपने वेबसाइख के लिए आप या वेबसाइट बना सकते हैं। किन बातों का रखें ध्यान। आम तोर पर बिजनस शुरू करने का कोई समय नहीं होता। बिजनस आप कभी भी चालू कर सकते हैं। जरूरी होता है कि आपने उस पर कितना समय दिया और कैसे दिया। वर्तमान समय में करोना महमारी की वज़़ा से कई बिजनस ठपड़े हुए हैं। वही ठेले ना लगने से चेटर पटर वाली चीज़ें भी बाजार में नहीं मिल रही। तो अभी सही समय है आपके क्लाउट किचन बिजनस का। मार्केटिंग कैसे करें। अब जब पूरा सेटप बैट चुका है और आप आप आडर लेने और डिलिवरी करने के लिए तयार हैं। तो अब बात आती है मार्केटिंग कीूँ। Marketing इसलिए ताकि आप अपने प्रतिद्वन्दियों को टक कर दे सकेँ अपने बारे में जादा से जादा लोगों को बता सकेँ लोग जिटना जादा आपके बारे में जानेंगे उतना ही आपका काम आसान हुगा और उतने जादा कस्टमर आपसे चूड़ेंगे Cloud Kitchen online platform है तो marketing भी online करिए इसके लिए digital marketing expert रख सकते हैं या पर किसी agency को hire कर सकते हैं साथ ही social media पर भी promotion कर सकते हैं क्योंकि बहुत से user social media पर active रहते हैं ग्रहक आप से जुड़ें उसके लिए offer promote कर सकते हैं ग्रहक की query solve कर सकते हैं और भी ऐसी चीज़े हैं जिनको करने से आप online marketing द्वारा ग्रहक बना सकते हैं Cloud Kitchen की फायदे और नुकसान फायदे, कम investment में जादा profit, शौक को business बना सकते हैं, कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, long term profit बहुत अच्छा है नुकसान, restaurant, hotel में लगने वाली भीड कम हो रही है, जिससे उनके business पर असर हो रहा है business कम होने की वज़ा से maintenance का खर्चा नहीं निकल रहा, खाना वेस्ट हो रहा है, waiters की job खत्म हो रही है Okay Credit, business okay है